नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। Paris Olympics 2024 7 August को कौन कौन से इंपॉर्टेंट मैच खेले जाएंगे भारत के लिए, इस वीडियो में उसमें बात करेंगे, ताकि आप अपना समय निकालकर एटलीस्ट उन मैचेस को तो देख सकें। चलिए स्क्रीन पर चलते हैं। सबसे पहला मैच जो है दोस्तों 11 बजे खेला जाएगा, मिक्स्ड रिले रेस। ये काफ़ी बड़ा होता है, इसको आप देखने की ज़रूरत नहीं है, इसमें आप रिजल्ट देख सकते हैं बस। लास्ट में एक डेढ़ दो घंटे बाद रिजल्ट आएगा, वो रिजल्ट देख लीजिएगा। उम्मीदें ज़्यादा नहीं है, बट हाँ कहाँ पर फिनिश किया वो देख लेना। इसके बाद साढ़े बारह बजे शुरू होगा गोल्फ का मैच, ये भी चार दिन के लिए चलेगा। तो आज एक दिन में रिजल्ट से पता नहीं लगाया जा सकता कि कहाँ फिनिश होगा, तो आज नहीं, इसको अभी दो तीन दिन बाद ट्रैक करेंगे, बस हम रिजल्ट देख लिया करेंगे बीच बीच में आदिति और दीक्षा डागर का। इसके बाद होगा सबसे इंपॉर्टेंट मैच डेढ़ बजे इंडिया और जर्मनी के बीच में। इस मैच में तो मेरे भाइयों आपको नज़र बनानी पड़ेगी। ये मैच क्वार्टर फाइनल है, जीत गए तो सेमीफाइनल, यानी कि मेडल के चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। चलिए इसके बाद एक बजकर पैंतीस मिनट पर सर्वेश अनिल कुशारे जी का मैच है, जो कि मेंस हाई जंप खेलते हैं और इन्होंने लास्ट अभी पंचकूला में ही, इंडिया पंचकूला में क्वालिफाई किया था परफॉर्म करके, और वहीं से ये कोटा लेकर आए हैं रैंकिंग के थ्रू। इसके बाद इनका एक बजकर पैंतालीस मिनट पर ज्योति याराजी का होगा हंड्रेड मीटर हडल्स का रेस, और इस मैच पे भी आप नज़रें बनाइएगा क्योंकि यहाँ पर फाइनल क्वालिफाई कर सकती हैं। सिर्फ लगभग आपको दस सेकंड रुकने की ज़रूरत है, बारह सेकंड रुकने की ज़रूरत है, मैच ख़त्म हो जाएगा और वहीं पर हमें पता चल जाएगा क्या ज्योति याराजी फाइनल खेलेंगी या फिर बाहर हो जाएंगी पहले ही। उम्मीद लगाएंगे अच्छा करें। इसके बाद 1:55 पीएम पर अन्नू रानी का जैवलिन थ्रो का मैच होगा दोस्तों। जैवलिन थ्रो के इस मैच में आपको बताइए हमारे नीरज चोपड़ा ने क्या कारनामा करके दिखाया है, क्या वो अन्नू रानी करके दिखा सकती हैं? सीजन पर्सनल बेस्ट 63.82 है, लेकिन सीजन बेस्ट 60.68 है, जो एनफ नहीं है क्वालिफाई करने के लिए। 62 करना पड़ेगा तभी वहां पर फाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर पाएंगी अन्नू रानी। क्या लगता है दोस्तों आपको, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अन्नू रानी के लिए कमेंट सेक्शन। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट मैच होने वाला है, रेसलिंग का मैच, जिसमें हमारी अंतिम पंघाल लगभग तीन बजे खेलती हुई नजर आएंगी और ये मैच टर्की के खिलाफ होने वाला है। ये टर्की के खिलाड़ी देख लीजिए और हमारी अंतिम पंघाल देख लीजिए, सिर्फ उन्नीस से बीस साल की उम्र की है लगभग इस समय और कोटा लेकर आ चुकी हैं। इस समय काफ़ी फेवरेट भी हैं Antim Panghal, but no hypes, only support, right. चलिए लगभग लगभग नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर हमारा एक और ट्रिपल जंप का मैच रहेगा। इसको आप नॉर्मल देख सकते हैं, चांसेस बहुत कम है, लेकिन अब्दुल्ला और प्रवीण चित्रवल्ली इसमें खेलते हुए नजर आएंगे। मुझे नहीं लगता कि शायद कुछ हो पाए, बट ठीक है, फाइनल्स के लिए क्वालिफाई कर जाते हैं तो बहुत बेस्ट होगा। मैं टाइमिंग्स बता देता हूँ कितना क्वालिफाई करना है। Seventeen point one zero मुझे लगता है इन दोनों में से कोई एक क्वालिफाई कर लेगा, बाकी देखते हैं, कुछ भी नहीं कहा जा सकता अभी, ठीक है। और वेट लिफ्टिंग की बात करें तो मीराबाई चानू जी आज खेलती हुई नजर आएंगी और मीराबाई चानू जी का ये मैच इवनिंग में देखने को मिलेगा मेरे भाइयों। इवनिंग में लगभग लगभग आपको ये ग्यारह सॉरी शाम को देखने को मिलेगा, रात को ये 10 बजे शुरू हो जाएगा। 49 किलोग्राम कैटेगरी का है, 12 एंट्रीज़ हैं और मीराबाई चानू के चांसेस इसमें काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हैं क्योंकि इनके बराबर और इनसे ऊपर अभी 4 और खिलाड़ी हैं जो इनके बराबर और इनसे ऊपर वेट कैटेगरी एंट्रीज लेकर आई हैं। बट देखते हैं क्या होता है मेरे भाई, कुछ भी हो सकता है इस मैच में, क्या पता मीराबाई चानू कुछ कमाल कर जाए। फिर एक और मैच खेला जाएगा जो रेसलिंग का फाइनल मैचेस होंगे वो 9:45 से शुरू हो जाएंगे, लेकिन फिफ्टींथ मैच है तो जिसमें हम ये मान सकते हैं कि 10 बजे के बाद ही खेला जाएगा विनेश फोगाट का फाइनल गोल्ड मेडल मैच। इस मैच में दोस्तों क्या लगता है, इनके मैच को जितनी बार रिपीट में देखो गूज़बम्प्स ही आते हैं और ये फाइनल मैच बहुत ज़बरदस्त होगा दोस्तों। उम्मीद लगाएंगे कि कुछ अच्छा ही देखने को मिल जाएगा, लेकिन जैसे ही इस न, इस पर तो नज़र बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे ये मैच खत्म होगा वहाँ पर अविनाश साबले जी का मैच शुरू हो जाएगा और अविनाश साबले जी फाइनल क्वालिफाई कर गए हैं। पहली बार इतिहास में हुआ है कि कोई थ्री थाउजेंड मीटर स्टेपल चेज का खिलाड़ी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर गया हो। सीज़न बेस्ट देख लीजिए एट नाइन है, पिछले इसी इवेंट में क्वालिफिकेशन में एट फिफ्टीन निकला था इनका, एट मिनट फिफ्टीन सेकेंड, लेकिन वो मायने नहीं रखता, वहाँ पर वो काफ़ी स्लो खेल रहे थे। और यहाँ पर होगा ज़बरदस्त मुकाबला क्योंकि केन्या, इथोपिया, स्पेन ये सब खिलाड़ी बहुत ज़्यादा आगे चल, चलते हैं इसमें, जापान वगैरह, ठीक है। इथोपिया और केन्या ही नहीं आगे निकलने देगा, बाकी प्लेयर्स की तो क्या ही बात की जाए। देखते हैं अविनाश साबले क्या कमाल कर सकते हैं इस मैच में। तो ये सब हैं आज के मैचेस दोस्तों, सारे IMPORTANT MATCHES मैंने आपको बता दिए हैं, उन पर टाइमिंग के अकॉर्डिंग टाइम निकाल कर ज़रूर हमारे साथ जुड़िएगा और इन्जॉय करिएगा। यहाँ पर आज इतिहास रचता हुआ दिखाई दे सकता है। दोस्तों आपको क्या लगता है कि कितने मेडल इन सब में से आ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, थोड़ी चर्चा करते हैं उस पर भी। चलिए मिलता हूं आपसे नई वीडियो में, देखते रहिए Pahadi Brothers Official sports channel. जय हिंद, जय भारत।